Hello friends, welcome to our YouTube channel engineer Vivek automobile. दोस्तों, मैं विवेक आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बड़े टॉपिक के ऊपर, मारुति सुजुकी के जो रिकॉल आया है उस टॉपिक पे हम बात करेंगे। बात करने से पहले आपको क्लियर कर दूं कि ये रिकॉल जो है बहुत ही सेंसिटिव पार्ट का रिकॉल है। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि airbag जो कि एक्सीडेंट के टाइम पे सबसे ज़्यादा हमें अगर प्रोटेक्ट करता है तो airbag ही हमें प्रोटेक्ट करता है। और आपकी गाड़ी का अगर airbag ही गड़बड़ हो तो आपको कैसे बचना होगा, क्या करना होगा, इस चीज़ के बारे में <clears throat> आज हम बात करने वाले हैं। अभी आपकी गाड़ी का अगर airbag डैमेज है, डिफेक्टिव है, अगर आपको ये बात पता चल जाए उसके बाद आप क्या गाड़ी को चलाना चाहेंगे? नहीं चलाना चाहेंगे। लेकिन आपको पैनिक होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, इतना भी DEFECTED नहीं है आपका airbag. और आज हम बात करने वाले हैं इसी टॉपिक पे कि मारुति ने अगर रिकॉल किया इतने बड़े पैमाने पे तो क्यों किया है, इतना लार्ज अमाउंट पे मारुति ने रिकॉल कर रही है, इसीलिए कर रही है ताकि कोई भी कस्टमर छूट ना जाए। उसने कुछ विंस जो हैं सही भी हैं बट उनको भी रिकॉल के थ्रू उन्होंने कवर किया है चेक कराने के लिए कि क्या उनमें भी कोई ना कोई फॉल्ट तो नहीं है। तो सो प्लीज़ गाइज़, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप भी अपनी गाड़ी को लेके जाएं वर्कशॉप पे, और जो वीडियो में जो भी गाड़ियां दिख रही हैं इन सभी गाड़ियों के अंदर रिकॉल आया हुआ है। New Baleno, new Brezza, new Ertiga, Grand Vitara और एस्प्रेसो, आल्टो के टेन और इको, इन सभी गाड़ियों में रिकॉल आया है, airbag का रिकॉल है। तो <clears throat> आपको इन्फॉर्मेशन के लिए मैं ये वीडियो बनाया हूँ। सो प्लीज़ गाइज़, आप इस रिकॉल को जाके कस्टमर आप रिकॉल को अटेंड कराएं अपनी गाड़ी को। आपको वर्कशॉप के थ्रू कॉल जाएगा, मैसेज जाएगा और आपको लेटर भी जाएगा। अगर आप वहाँ जाएंगे तो आपको पैनिक होने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है कि पैनिक हो जाएं इस चीज़ को देख के कि हमारी गाड़ी का airbag काम नहीं करेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। सारे फंक्शंस वर्क करेंगे। हो सकता है आपकी गाड़ी का कोई कैलिब्रेशन की ज़रूरत हो या फिर प्रोग्रामिंग की ज़रूरत हो, सही हो जाएगा। बट अगर आप पैनिक हो जाते हैं उस चीज़ को लेके तो ये चीज़ें गलत हैं। आपको पैनिक बिल्कुल भी नहीं होना है, आपको जाना है, विजिट करना है सर्विस सेंटर पे, वहाँ पे चीज़ें सही की जाएंगी और आपकी गाड़ी को हैंडओवर किया जाए। चेक होने के बाद आपके अंदर भी संतुष्टि होगी। <clears throat> तो मारुति का सबसे बड़ा मकसद यही है कि कस्टमर सेटिस्फैक्शन, कस्टमर को ऐसा नहीं हो कि कभी आपकी गाड़ी के साथ अगर कुछ भी ऐसा होता है मिस हैपनिंग तो कहीं ना कहीं आप प्रॉब्लम फेस करेंगे। इसलिए मारुति ने ऐसा रिकॉल लाया है कि सभी गाड़ियों का चेक करवा के उसके बाद उसको अपडेट कराएगी। तो सो प्लीज़ गाइज़, आप देख सकते हैं मैंने अपनी वीडियो में चलाया है, सभी गाड़ियों को इसीलिए लगा दिया था ताकि आप देख सकें और क्लियर हो सकें कि किन किन गाड़ियों में रिकॉल आया है और क्या रिकॉल है। आपको भी बता दिया हूँ, रिकॉल में airbag डिफेक्टिव पार्ट है, उसको चेंज करना है और चेक करना है। कुछ गाड़ियों में DEFECTED है। सो प्लीज़ गाइज़, अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।